आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलू से बने बहुत ही यूनिक नाश्ते की रेसिपी जो घर में मौजूद कुछ ही सामान से बनकर तैयार हो जाता है। कड़ाके की इस ठंड में ऐसा गर्मा गर्म करारा नाश्ता मिल जाए तो क्या ही कहना। और इस नाश्ते की सबसे खास बात, आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब चाहें इस नाश्ते का मज़ा उठा सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आलू के सुपर टेस्टी नाश्ते को बनाने के लिए मैंने सात medium size के आलू लिए हैं और आलू को कुकर में तीन विसल लगाकर अच्छे से उबाल लिया है। आलू अब ठंडे हो गए हैं। अब यदि आलू को छीलने में आपको परेशानी आती है, यानी जब हम इसे छीलते हैं यदि हाथों से, तो इसके छिलके हाथों के ही चिपक जाते हैं। तो क्या करें, एक नाइफ़ लें और इस नाइफ़ को आलू के ऊपर ऐसे स्क्रैप करें तो बहुत ही इजीली इनका छिलका उतर जाएगा और कुछ ही सेकंडों में आप ढेर सारे आलू छील करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब हम एक मिक्सिंग बोल के अंदर इन आलू को ग्रेट कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें आलू के ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं चाहिए, इसलिए मैं एक ग्रेटर की सहायता से इन्हें ग्रेट कर रही हूँ। आप चाहें तो मैशर की हेल्प से इन्हें मैश भी कर सकते हैं, बस ध्यान रखें कोई बड़े टुकड़े ना रहे। सारे आलू मैंने ग्रेट कर लिए हैं और एक बार इन्हें थोड़ा सा हम हाथों से ही ऐसे मैश कर लेते हैं, तो इससे ये थोड़े फाइन भी हो जाएंगे और दूसरा कोई बड़ा टुकड़ा रह गया है तो उसे हम तोड़ सकते हैं या फिर हटा सकते हैं। तो चलिए अब हम इसमें फ्लेवर के लिए डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ ही ऐड कर रही हूँ मैं एक बड़ी चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक, एक चम्मच Red Chilli Flakes या आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे इसके अंदर चाट मसाला, आधा चम्मच ऐड करें Garam Masala और साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच पुदीना पाउडर। और यदि आपके पास फ्रेश पुदीना पत्ती है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं या इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधी चम्मच डालेंगे इसके अंदर काला नमक और स्वाद के अनुसार नॉर्मल नमक डालेंगे और लास्ट में डालेंगे ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब मैं ले रही हूँ ये एक कप पोहा, जिसे चिवड़ा भी कहा जाता है, और इस पोहा को एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र करके ग्राइंड कर लें। पोहा बहुत ही सॉफ्ट होता है तो इसीलिए ग्राइंड हो जाएगा और देखिए इसकी मात्रा भी कितनी कम हो गई है। तो इस पोहा पाउडर को हम मिक्सिंग बोल के अंदर डाल करके बढ़िया से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब यदि आप पोहा का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो चावल के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो चावल को पीस ले या फिर रेडीमेड चावल के आटे का इस्तेमाल भी किया जा सकता है।
अब जैसे ही हम इसके अंदर पोहा मिक्स करेंगे, आलू के अंदर जितना भी मॉइस्चर होगा पोहा उसको एब्जॉर्ब करके फूल जाएगा। तो ये इस तरह से एक डो फॉर्म में आने लगेगा। अब ये नाश्ता फ्राई करते समय तेल में जाकर खुले नहीं, इसके लिए इसमें बाइंडिंग के लिए एक चौथाई कप कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्न स्टार्च ऐड करके इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब कॉर्नफ्लावर को मिक्स करेंगे तो ये हाथों के काफ़ी चिपकेगा। तो एक बार इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं और जब ये मिक्स हो जाएगा तब हाथों के थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बहुत ही इजीली ये हाथों से छूट जाएगा और एक बढ़िया डो बन करके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमने बढ़िया सा डो लगा करके इसका तैयार कर लिया है और ये ज़्यादा हार्ड भी नहीं है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है। अब हाथों को फिर से तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसको हम शेप देंगे। तो वैसे चाहें तो आप इस डो को ट्रे में डाल करके फिर सेट कर सकते हैं और उसके पीसेस काट सकते हैं। और तुरंत ही बना रहे हैं तो क्या करें कि इसमें से थोड़ा सा हिस्सा लें और इस तरह गोल शेप में इसे बना लें। और गोल शेप में भी नहीं बना रहे हैं तो फिर इसे सिलेंड्रिकल शेप में, फिंगर शेप में या फिर कटलेट शेप में भी बना सकते हैं। तो मैं आज इसे गोल शेप में बना रही हूँ क्योंकि इस तरह का गोल गोल नाश्ता मेरी बेटी अवनी को बड़ा ही पसंद आता है। तो यहाँ पर मैंने सारी बॉल्स बना करके तैयार कर ली हैं। अब यदि इन बॉल्स को हम डायरेक्ट ही फ्राई करेंगे तो ये तेल में खुल सकती हैं और फट भी सकती हैं। तो इससे बचने के लिए हम इनके ऊपर कॉर्नफ्लावर की कोटिंग करेंगे। तो थोड़ा कॉर्नफ्लावर हमने अंदर ऐड किया था और थोड़ा कॉर्नफ्लावर हम बाहर भी मिक्स कर लेंगे, लेकिन हम ड्राई कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल करेंगे, स्लरी नहीं बनाएंगे, क्योंकि यदि हम स्लरी बना करके फिर इन्हें उसमें डीप करें तो ऊपर हमें इसके ब्रेड क्रम्स को चिपकाना होगा। तो इसके लिए क्या करें, यदि आप उसे अवॉइड करना चाहते हैं तो कॉर्नफ्लावर ले लें। थोड़ा सा मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है ताकि कलर अच्छा आए और बढ़िया से मिक्स कर लें। और अब इस ड्राई कॉर्नफ्लावर को हम इनके ऊपर ही छिड़क देंगे तो एक ड्राई कोटिंग इसके ऊपर हो जाएगी। तो ये नाश्ता जब आप फ्राई करेंगे ना तो तेल में जाने के बाद बिल्कुल भी खुलेगा नहीं और बहुत ही धीरे धीरे ये पकेगा, जिससे ये बढ़िया क्रिस्पी भी हो जाएगा। तो बस सारी बॉल बढ़िया से मैंने कॉर्नफ्लावर के अंदर कोट कर ली हैं। और अब जो भी एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लावर इनके ऊपर लगा हुआ है, इस तरह हम हथेलियों में थोड़ा सा बॉल को घुमा देंगे तो एक्स्ट्रा पाउडर हट भी जाएगा और साथ ही इनकी शेप भी सही हो जाएगी। अब यदि आप इस नाश्ते को लंबे समय तक स्टोर करना चाहते हैं तो इस स्टेज पर इन्हें फ्रीजर के अंदर स्टोर कर दें और जब आप इन्हें सर्व करना चाहें तो इन्हें निकाल कर फ्राई कर लें। तो इससे इन्हें लंबे समय तक स्टोर भी किया जा सकता है।
दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई के अंदर तेल भी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था, तो पहले एक बोल डालकर देखेंगे। इस बोल में काफ़ी अच्छे बबल्स आ रहे हैं, तो बाकी की बॉल्स भी डाल देंगे। तो दो बैचेस में इन बॉल्स को हम फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है कुछ देर के लिए और हाई फ्लेम पर जब तक ये थोड़ी सेट ना हो जाए तब तक इन्हें फ्राई कर लें, क्योंकि यदि लो फ्लेम पर इन्हें फ्राई किया तो एक तो ये खुल सकती हैं और दूसरा ये ज़्यादा मात्रा में ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेंगी। और कुछ देर के बाद इस तरह इन्हें चम्मच से थोड़ा चला लें और देखिए कितनी सुंदर बॉल्स बनी हैं और बहुत ही अच्छा कलर भी इनका आ गया है। तो थोड़ी देर के लिए हम इन्हें और फ्राई करेंगे। अब यदि आप इस नाश्ते को किसी पार्टी या प्रोग्राम में बनाना चाहते हैं, यानी दो तीन घंटे के बाद सर्व करना चाहते हैं, तो इन्हें हाफ फ्राई कर लें। हाफ फ्राई करके इन्हें रख दें और जब आपको इन्हें सर्व करना हो तो इन्हें हाई फ्लेम पर फुल फ्राई कर लें। तो ये स्टेप भी मैं आपको बता देती हूँ। और तुरंत ही सर्व कर रहे हैं तो इन्हें इसी समय पूरा फ्राई कर लें। तो ये बैच मैंने एक स्ट्रेनर में निकाल दिया है। इस बैच को हम रख देते हैं साइड में और जो बचे हुए बॉल्स हैं उन्हें भी इस तरह से फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो इन्हें भी मैं हाफ फ्राई कर रही हूँ। और ये लीजिए हमारा सेकंड बैच भी हाफ फ्राई हो गया है, तो इसे भी इस स्ट्रेनर के अंदर निकाल लेते हैं और दोबारा मैं गैस का फ्लेम हाई कर दूंगी और तेल अच्छा गरम कर लूँगी। फिर जो फर्स्ट बैच हमने बनाया था वो इसके अंदर डाल करके बढ़िया लाल होने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए कुछ ही मिनटों में बढ़िया लाल कलर इनका आ जाएगा और बॉल बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगी। तो इस तरह से सेकंड बैच भी हम फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो लग रहा है ना सुपर टेस्टी। और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी नाश्ता बन करके तैयार है। इस नाश्ते में आपको पकौड़ों का स्वाद भी मिलेगा, फ्रेंच फ्राइज़ का स्वाद भी मिलेगा, साथ ही टिक्की का भी स्वाद मिलेगा। तो आप भी ज़रूर से ये नाश्ता बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करें प्लीज़ अपनी फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मैं फिर से मिलूंगी आपको एक ऐसे ही और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।